हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब लोग? I hope आप लोग अपने घरों पे सेफ होंगे। आज हम करेंगे 3rd week के Important Current Affairs। तो जो लोग भी ये चैनल पहली बार देख रहे हैं, आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आप लोगों को हर एक अपडेट मिलता रहे। साथ ही साथ आपको बता दूं, जो हमारा एग्जाम्स है, जो आपका भी एग्जाम्स है, जिसमें सबसे पहले एग्जाम आपका होगा ट्वेंटी नाइन्थ मई में stock assistant, veterinary pharmacist, forest guard, social forestry worker, इनके तीन टेस्ट अपलोड हो चुके हैं। फोर टेस्ट आप लोगों को मिल जाएगा और मई फर्स्ट से हम लोग शुरू कर देंगे इस एग्जाम के लिए जो हमारा टारगेट है नेक्स्ट, जिसमें हम लोग जो सेकंड एस है TRIPLE S का, जिसमें हम सारी स्ट्रेटेजी डिस्कस करेंगे, MCQ Series, प्रैक्टिस सेट सब हम लोग यहाँ पे लेके आएंगे। साथ ही साथ मई फर्स्ट को आप लोगों का टेस्ट होगा Sub Inspector Finance का। I hope आप लोगों ने इसके लिए पढ़ना शुरू कर दिया होगा। और जो हमारा तीसरा एग्जाम है जो थोड़ा सा लेट है, जुलाई में है, पटवारी इलेक्शन असिस्टेंट, इसका आप लोगों के सामने Mock Test शेड्यूल सामने है। और अगर आप लोगों को इन तीनों के Complete Course लेने हैं, आप लोग TRIPLE S ऐप को डाउनलोड कर सकते हैं। ईद तक आपको स्पेशल डिस्काउंट मिल रहा है, सिर्फ फाइव हंड्रेड रुपीज़ में आप लोगों को MCQ series, mock test, Video Lectures, PDF, सब चीज़ें जो हैं वो एक ही जगह पे सिस्टमेटिक वे में मिल जाएगी। साथ ही साथ आपका जो अपकमिंग वैकेंसीज है जो सबसे ज़्यादा होगी, जो मेजर रिक्रूटमेंट कहा जा रहा है Village Level Worker की, अप्रॉक्सीमेट थर्टीन हंड्रेड प्लस वैकेंसीज आ रही हैं। तो टाइम वेस्ट ना करते हुए जो भी Syllabus पिछली बार के साथ मिलता जुलता है उसको देखते हुए हम लोगों ने एक कोर्स यहाँ पे लॉन्च कर दिया है। आप लोग इसको भी कर सकते हैं, इस पर भी आपको डिस्काउंट मिल रहा है अभी पेपर तक, ईद तक। और जैसे ही नया Syllabus आ जाएगा, जो भी चीज़ें होंगी वो ऐड कर दी जाएंगी। साथ ही साथ इसकी टेस्ट सीरीज भी आपको मिल जाएंगी। और हमारी कोशिश ये है कि इस बार इसके साथ साथ आपको हर एक टॉपिक पे टॉपिक टेस्ट भी मिलना शुरू हो जाए। और जो लोग जम्मू से हैं, अगर आप लोग हमारी लाइब्रेरी में आना चाहते हैं, ये ऑफर भी आप लोगों का सिर्फ ईद तक ही वैलिड है, तो आप लोग यहाँ पे आ सकते हैं। Second floor GD complex opposite parade ground Jammu. तो ये आप इस नंबर पे कॉल कर सकते हैं, व्हाट्सएप कर सकते हैं अगर आपको कोई भी क्वेरी होगी तो। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज की क्लास को बिना ज़्यादा टाइम वेस्ट किए। तो सबसे पहली चीज़ जो हम लोग यहाँ पे देखेंगे, आज कुछ क्वेश्चंस ऐसे हैं जो बहुत इंपॉर्टेंट होंगे, तो हाईलाइट में उनको कर दूंगा, आप लोग उनको अलग से नोट कर लीजिएगा। सबसे पहला क्वेश्चन आप लोगों के सामने है CRCTA यानी कि combined reciprocal common transport agreement जो अभी हाल ही में साइन किया गया है कुछ स्टेट्स के द्वारा, उसमें इनमें से कौन सी स्टेट है जो नहीं है। अब देखो CRCTA होता क्या है, पहले तो हमें ये बताना चाहिए। CRCTA के तहत जो ट्रांसपोर्टेशन है उसे हैसल फ्री करने की कोशिश की जाती है। Combined reciprocal common transport agreement, आपको इसकी फुल फॉर्म भी याद रखनी है। अब देखो हुआ किस किस के बीच में, पहले तो मैं आपको बता दूं, दिल्ली, हरियाणा, राजस्थान और जो यूपी का पार्ट आता है हमारा एनसीआर में, उनके बीच में ये हुआ है। तो आंसर यहाँ से आप लोग कर सकते हैं, मध्य प्रदेश का आंसर है कि ये इसका पार्ट नहीं है, लेकिन कौन कौन सी स्टेट्स इसका पार्ट है आपको ये पता होना चाहिए। इनके बीच में एक एग्रीमेंट साइन हुआ है जिसके तहत होगा क्या, जितने भी auto rickshaw, taxi, cab, educational institution के व्हीकल्स या फिर जितने भी स्टेट कैरेज बसेज होती हैं वो ऑपरेट कर सकती हैं, स्टेट ट्रांसपोर्ट कंपनीज यहाँ पे ऑपरेट कर सकती हैं बिना किसी ज़्यादा रोक टोक के। तो ये आपको पहली चीज़ क्लियर कर दूं, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, सीआरसीटीए पता होना चाहिए आप लोगों को क्या होता है। नेक्स्ट पे बात करते हैं, अभी हाल ही में कौन सा बैंक ऐसा है जिसने ऑब्जर्व करा है अपना वन ट्वेंटी एट फाउंडेशन डे बारह April के दिन। देखो बैंक्स के ऊपर क्वेश्चन क्या इंपॉर्टेंट आज की डेट में चल रहा है, तो आप लोगों ने एक चीज़ सुनी होगी कि बैंक्स के काफ़ी सारे मर्जर्स हो रहे हैं, मर्जर हो चुके हैं, अब कुछ को प्राइवेटाइजेशन की बात की जा रही है। जितने भी बैंक्स के मर्जर हुए हैं आप लोगों को पता होना चाहिए, क्योंकि ये क्वेश्चन पेपर में पूछे जाते हैं, बहुत फ्रीक्वेंटली पेपर में आए हैं। देखो सबसे पहली चीज़ क्या है आपको मैं बता दूं, किसका था वन ट्वेंटी एट फाउंडेशन डे, तो वो था पंजाब नेशनल बैंक का। पंजाब नेशनल बैंक में दो बैंक मर्ज हुए, एक तो था आपका ओरिएंटल बैंक ऑफ कॉमर्स और दूसरा एक और बैंक था, ये आपका होमवर्क है, आप लोगों को बताना है कौन सा बैंक था। बैंक ऑफ बड़ौदा की अगर मैं बात करूं तो बैंक ऑफ बड़ौदा में कौन से बैंक मर्ज हुए थे, एक था आपका देना बैंक, एक था आपका विजया बैंक, और एक अगर मैं बात करूं कैनरा बैंक की, तो कैनरा बैंक में कौन सा बैंक मर्ज हुआ है, कैनरा बैंक में बैंक मर्ज हुआ है सिंडिकेट बैंक। तो ये आपको याद रखनी है चीज़ें कि कौन कौन से बैंक में कौन से बैंक मर्ज हुए हैं। होमवर्क आप लोगों के सामने है, बताना है पीएनबी में कौन कौन से बैंक मर्ज हुए थे, तो ये आपको चीज़ें याद रखनी है। फाउंडेशन डे किसका था, पीएनबी का, न्यूज़ में था, तो हो सकता है आपसे ये चीज़ इस तरीके से भी पूछी जाए। नेक्स्ट पे बात करेंगे क्वेश्चन नंबर थर्ड के ऊपर। अभी हाल ही में कौन सी सिटी ऐसी है इंडिया की जिसे रिकॉग्नाइज किया है tree city of the world. अब ये क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है। देखो अब ये इंपॉर्टेंट क्यों है मैं आपको बता दूं। देखो जितनी भी एग्जाम में आप लोग अगर Current Affairs देखते हैं ना, मान लीजिए अगर आपको रिन्यूएबल एनर्जी से पूछा जाएगा, फिर जिस तरीके से ये है ट्री सिटी कौन सी है, ग्रीन हाइड्रोजन पे अगर क्वेश्चन आ रहे हैं आपको, ये आपका एनवायरनमेंट, इकोलॉजी, बायोडाइवर्सिटी, क्लाइमेट, ये क्लाइमेट चेंज, इन सब का अगर हम बात करें, यही चीज़ें आपसे पेपर में पूछी जाती है Current Affairs की फॉर्म में जो आपको देखने को मिलती है। दूसरी अगर हम बात करें स्पोर्ट्स की, बहुत सारे बच्चे पूछते हैं कि स्पोर्ट्स सेगमेंट में क्या पढ़ें, तो देखो स्पोर्ट्स में जितने भी आपके करंट इवेंट्स हैं ना आपको वो याद रखने हैं। साथ ही साथ अगर आपका कोई भी फीमेल या कोई वुमेन एथलीट इंडिया से न्यूज़ में है तो आपको याद रखना है वो किस स्पोर्ट्स से बिलोंग करते हैं, ये चीज़ें पूछी जाती हैं। अब जैसे यहाँ पे क्या क्वेश्चन है, इंडिया की कौन सी ऐसी सिटी है जिसे रिकॉग्नाइज किया गया है tree city of the world के लिए, किसके द्वारा, आर्बर डे फाउंडेशन के द्वारा, in association with FAO of United Nation. अब देखो फूड, जो यहाँ पे पहली चीज़ आप लोगों के सामने है फूड एग्रीकल्चर ऑर्गेनाइजेशन, अब ये न्यूज़ में है, आपको बताना है इसका हेडक्वार्टर कहाँ पे है, क्योंकि आपके पेपर में है important regional and international organisations, आपको इस पे क्वेश्चन बन सकता है कहाँ पे है। चलो इसका मैं बता देता हूँ, ये है रोम में। अब देखो ये क्वेश्चन क्यों इंपॉर्टेंट है, दो ऐसी सिटीज़ हैं जो कि यहाँ पे डिक्लेयर की गई हैं जिन्हें रिकॉग्नाइज किया गया है as tree city of the world. अब वो दो कौन सी हैं, एक तो आ गई आपकी हैदराबाद और दूसरी है आपकी मुंबई, यानी कि आंसर है आपका option number A and B. अब यहाँ पे क्या है मैं आपको बता देता हूँ, पहले किसको रिकॉग्नाइज किया गया अगर आपसे पूछा जाए तो आपको बता दूँ हैदराबाद को पहले किया गया है। क्यों? क्योंकि इन्होंने तीन करोड़ से ज़्यादा ट्रीज जो है वो प्लांट किए गए हैं। और मुंबई की अगर मैं बात करूँ तो 4.25 लाख समथिंग इन्होंने भी किए हैं। अब यहाँ पे आप लोग एक चीज़ सोचोगे कि प्लांट्स, ट्रीज तो हमारे यहाँ पे भी, हमारी स्टेट्स में भी प्लांट किए जाते हैं, तो हम लोग यहाँ पे क्यों नहीं है, या फिर ट्री सिटी में ऐसा क्या है?
कि ये दो स्टेट जो है यहाँ पे देखो, अब यहाँ पे जो tree city of the world है ना, इसके लिए एक स्टैंडर्ड सेट किया गया है रिकग्नाइजेशन के लिए। अब क्या स्टैंडर्ड है मैं आपको एक हिंट दे देता हूँ। यहाँ पे क्या है कि जो भी सिटी है उसने उसके पास एक स्पेशल ट्री बोर्ड होना चाहिए। ट्री बोर्ड मतलब जैसे आप लोगों ने देखा होगा अलग अलग बोर्ड्स बनाए जाते हैं आ, हर एक चीज़ को देखने के लिए, काम करने के लिए। जैसे इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंट में अलग अलग बोर्ड सेट कर दिए कि लाइट्स क्यों जा रही हैं, इलेक्ट्रिसिटी कट क्यों नहीं। वैसे एक स्पेशल ट्री बोर्ड होना चाहिए जो पूरा ध्यान रखता है हर एक म्यूनसिपल बाउंड्री के अंदर। साथ ही साथ जो सिटी है उसने एक लॉ या ऑफिशियल पॉलिसी बनाई होनी चाहिए कि किस तरीके से जो फॉरेस्ट है और जो ट्रीज है उनकी मैनेजमेंट होगी या किस तरीके से उनका ध्यान रखा जाएगा। सिटी के पास अपडेटेड इन्वेंट्री होनी चाहिए ताकि जो लोकल ट्रीज रिसोर्सेज है उसको सपोर्ट करने के लिए कि लॉन्ग टर्म प्लान्स क्या हैं, और बहुत इस तरीके के एक स्टैंडर्ड सेट किए गए हैं जो कि इन दो सिटीज़ ने सक्सेसफुली करा है। और ये दोनों किसमें रिकग्नाइज की गई हैं, tree city of the world के बारे में। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से भी। अब आर्बर डे फाउंडेशन की अगर मैं बात करूँ ये कहाँ का है, तो ये यूएस बेस्ड है, ठीक है, इसमें आप बस इतना ही याद रखना। लेकिन इंडिया से कौन सी है सबसे ज़्यादा किसने किया है, हैदराबाद ने, सेकंड नंबर पे किया है मुंबई ने। लेकिन जो स्टैंडर्ड सेट किए गए वो इन्होंने पूरे कवर किए, इसीलिए ट्री सिटी ये डिक्लेयर की गई है। नेक्स्ट पे आते हैं, अभी हाल ही में किसे बनाया गया है यूपीएससी के chairman? Union public service commission, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये। यूपीएससी के चेयरमैन किसे अपॉइंट किया गया है, तो ये किया गया है डॉक्टर मनोज सोनी जी को। डॉक्टर मनोज सोनी जी बने हैं। इनसे पहले कौन थे अब आपको ये भी याद रखना है। ये किसको रिप्लेस करेंगे, तो ये रिप्लेस करेंगे प्रदीप कुमार जोशी जी को। बहुत एक बड़ी ऑर्गेनाइजेशन है यूपीएससी, आप लोगों इससे वाकिफ होंगे तो आप लोगों के सामने है, याद रखना क्या किसे बनाया गया है अभी हाल ही में, तो ये बनाए गए हैं मनोज सोनी जी को। डॉक्टर मनोज सोनी जी ये अब बनेंगे और कब तक रहेंगे, 27 जून 2023 तक इनका टेन्योर जो है एज अ चेयरमैन ये चलेगा। नेक्स्ट पे बात करते हैं, अभी हाल ही में कौन से ऐसे पद्मा अवार्डी हैं जिन्हें कि अपॉइंट किया गया है चेयरमैन ऑफ एनएबीएच, यानी कि national accreditation board for hospital and health care providers. तो ये किसे किया गया है, तो ये बनाया गया है श्री महेश वर्मा जी को। ये दोनों इंपॉर्टेंट हैं, लेकिन ज़्यादा इंपॉर्टेंट अगर मैं आपको बता दूं तो यूपीएससी का पेपर में बहुत बार आता है। यूपीएससी हो गया, सीबीएसई के कौन है इस समय आप लोग कमेंट बॉक्स में लिख के बताना कि सीबीएसई के इस समय कौन है। ये बहुत बार पूछे जाते हैं क्योंकि काफ़ी प्रेस्टिजियस ऑर्गेनाइजेशंस में से एक है। नेक्स्ट पे आते हैं, अभी हाल ही में किसने जीता है रेक्याविक ओपन चेस 2022 टूर्नामेंट जो कि आइसलैंड में हुआ था। देखो अब यहाँ पे दो चीज़ें आपको याद रखनी है। पहली चीज, जीता किसने है, ये इंडिया से बिलोंग करते हैं, Indian grand master R रमेश बाबू प्रगनंदा ने जीता है। पहली चीज तो ये। अब पेपर में क्वेश्चन आपसे ये नहीं पूछा जाएगा, पेपर में आपसे सीधा क्वेश्चन पूछा जाएगा कि आर प्रगनंदा किस स्पोर्ट्स से रिलेटेड हैं। और यही जो आप स्पोर्ट्स सेगमेंट पूछे हो ना बार बार, तो ये आपको याद रखना है, ये क्या है, ये है चेस प्लेयर। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है क्योंकि ये नाइन राउंड पूरा चला था, रैंक वन इनका आया है यहाँ पे, तो ये आपको बस इनका नाम याद रखना, किस स्पोर्ट्स से रिलेटेड है आपको वो पता होना चाहिए। नेक्स्ट पे बात करते हैं क्वेश्चन नंबर सेवन के ऊपर। ये आज का बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसको भी आप लोग मार्क कर लीजिएगा, मोस्ट इंपॉर्टेंट। अभी हाल ही में कौन सा ऐसा इंस्टीट्यूट है जिसने एक एमओयू साइन किया है इंडियन एयरफोर्स के साथ, जिसके तहत एक्सेलरेट किया जाएगा indigenisation efforts of the Indian Air Force to achieve Atmanirbhar Bharat. अब देखो, आत्मनिर्भर भारत आप लोगों ने देखा है बहुत देर से चल रहा है। <clears throat> सेल्फ रिलायंट अगर हम बात करें, यानी कि कोशिश की जा रही है कि अब से जितनी भी चीज़ें हैं हम लोग खुद करें, किसी की हेल्प हमें ना लेनी पड़े। फिर वो आप लोगों ने देखा होगा, जितने भी आप लोगों ने इंडिजिनियसली डेवलप्ड चीज़ें सुनी होंगी। अब यहाँ पे बेसिकली हुआ क्या है, किसके साथ मिलके इन्होंने ये एमओयू साइन किया है, तो इन्होंने ये एमओयू साइन किया है आईआईटी मद्रास के साथ। आईआईटी मद्रास अभी रिसेंटली न्यूज़ में भी था पिछले वीक के Current Affairs में। आप लोग देखते हैं कितने बच्चे ऐसे हैं जो कि कमेंट में लिखेंगे बिना Notes को खोले। Notes चेक कर सकते हो आप लोग इस वीडियो के बाद पुराने, बट आप लोगों का ये होमवर्क मैं देता हूँ, ये क्विक रिवीजन के तौर पे होता है ये चीज़ें। अब देखो होता क्या है यहाँ पे, आपको थोड़ा समझना होगा। इंडिया इस वक्त कोशिश कर रहा है कि आत्मनिर्भर जो हमारा फेस चल रहा है इस पे काम करने का। अब इंडियन एयरफोर्स की अगर हम बात करें, दो चीज़ें अब यहाँ पे आप लोगों को यहाँ पे याद रखनी है। पहली चीज़ क्या याद रखनी है, अगर इंडिजिनियसली डेवलप्ड की हम बात कर रहे हैं तो इंडिजिनियसली डेवलप्ड में एक आ जाता है आपका निर्भय क्रूज मिसाइल, जो बहुत इंपॉर्टेंट है। निर्भय क्रूज मिसाइल किसने बनाई है? ये बनाई गई है किसके द्वारा? डीआरडीओ के द्वारा। ये हम लोगों ने बनाई है खुद। आईएनएस विक्रांत, ये क्या है? ये है हमारा एयरक्राफ्ट कैरियर जो कि इंडिया ने खुद बनाया है। साथ ही साथ अभी रिसेंटली इंडियन जो आर्मी है उनका वर्जन जो नाग मिसाइल का है, नाग हमारी एंटी टैंक मिसाइल्स हैं जो अभी हेलीकॉप्टर से लॉन्च की गई है सक्सेसफुली, इसको भी किया गया है। उसका क्या नाम था? उसका नाम है हेलिना मिसाइल। तो ये भी याद रखिएगा, ये छोटी छोटी चीज़ें करंट इवेंट्स में जो चलती है ये पता होना चाहिए। और इंडियन एयरफोर्स किसके साथ कर रहा है? वो कर रहा है आईआईटी मद्रास के साथ, ताकि जितनी भी चीज़ें हैं इंडियन एयरफोर्स में यूज होने वाली वो हम लोग खुद बनाएं। नेक्स्ट पे बात करते हैं क्वेश्चन नंबर एट्थ पे। अभी हाल ही में प्रधानमंत्री संग्रहालय, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये, ये इनॉग्रेट किया गया है प्रधानमंत्री जी के द्वारा। ये कहाँ पे है? देखो, दो चीजें यहाँ पे पूछी जा सकती हैं। पहली चीज आपसे पूछी गई है कि प्रधानमंत्री संग्रहालय, अब प्रधानमंत्री संग्रहालय है क्या? तो ये मैं आपको बता दूं, ये है पीएम्स म्यूजियम। अब यहाँ पे ये मत कंफ्यूज होना कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हैं तो ये उनका म्यूजियम बनाया गया है, तो ऐसा नहीं है। ये म्यूजियम जो है ये बनाया क्या गया है, ये जितने भी आज तक हमारे पीएम रहे हैं, जितने भी फोर्टीन पीएम हमारे रहे हैं, जवाहरलाल नेहरू, इंदिरा गांधी, मनमोहन सिंह, नरसिम्हा राव, सब जितने भी रहे हैं सिंस इंडिपेंडेंस, जितने भी थे उन लोगों का जितना भी एफर्ट था, ड्यूरेशन थी, उनकी आइडियोलॉजी जो थी, उन सबको लेके यहाँ पे अब ये म्यूजियम के तौर पे बनाया गया है, जिसके तहत फ्रीडम स्ट्रगल से लेके कॉन्स्टिट्यूशन तक जितनी भी चीज़ें हैं वो सब अब इस म्यूजियम में होंगी। ये हुआ है कहाँ पे? तो ये नई दिल्ली में बनाया गया है, बहुत इंपॉर्टेंट है। इनॉग्रेट किया गया है इसे बाबा रीम डॉक्टर बी आर अंबेडकर की बर्थ एनिवर्सरी के दिन इसे इनॉग्रेट किया इनॉग्रेट किया गया था। तो ये चीज़ याद रखना, बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट होगा यहाँ से। प्रधानमंत्री संग्रहालय कहाँ पे है? न्यू दिल्ली में। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने इसका इनॉग्रेशन किया है, लेकिन इसमें सभी पीएम जितने भी थे उनकी जितनी भी चीज़ें वो रखी जाएंगी। नेक्स्ट पे बात करते हैं, name the personality who recently receive the International Gandhi Award for leprosy 2021। ये जो अवार्ड्स आते हैं ना, ये आपके अवार्ड्स काफ़ी इंपॉर्टेंट है एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से, और ख़ास तौर पे अगर इन अवार्ड्स की बात करें तो ये हर साल दिए जाते हैं। इस साल किसे दिया गया है? तो इस साल दिया गया है दो लोगों को। एक तो आ गया आपका भूषण कुमार जी, डॉक्टर भूषण कुमार जी को ये दिया, दिया गया है, चंडीगढ़ से बिलोंग करते हैं। साथ ही साथ दिया क्या गया है, दूसरा जो दिया गया है ये दिया है सहयोग कुष्ठ यज्ञ ट्रस्ट को। ये गुजरात का ट्रस्ट है, इसे भी ये अवार्ड मिला है। तो अगर एग्जाम में पूछा जाएगा, अगर मान लीजिए ऑप्शन में आपको भूषण कुमार नहीं दिख रहे, तो अगर आपको ये ऑप्शन दिख रहे तो आप इसको मार्क कर सकते हैं। बहुत इंपॉर्टेंट है ये दोनों चीजें, तो ये हर साल दिया जाता है अवार्ड, ठीक है। नेक्स्ट पे आते हैं हम लोग। अभी हाल ही में इन ओपन इंटरनेशनल बॉक्सिंग टूर्नामेंट हुई है थाईलैंड में, तो इंडिया ने यहाँ पे कितने मेडल्स को जीता है? देखो यहाँ पे मैं फिर से आपको चीज़ बताऊंगा, आपसे बहुत रेयर है कि ये क्वेश्चन इस तरीके से फ्रेम हो। दस मेडल इंडिया ने जीते हैं, न्यूज़ में है, आपको पता होना चाहिए। अब Thailand open international boxing tournament जो हुई है, अब इसमें जो दस मेडल्स में से जो तीन गोल्ड मेडल जीते हैं ना इंडिया ने, आपको उन प्लेयर्स के नाम पता होना चाहिए। पेपर में पूछा इसी तरीके से जाएगा कि किस स्पोर्ट से रिलेटेड है। जैसे अभी मैं आपको काफ़ी देर से बता रहा था, जेकेपीएसआई में आपसे अंशु मलिक का क्वेश्चन पूछा गया। अभी तक हमारे हर एक जितने भी क्वेश्चन आपके जेकेपीएसआई में आए थे करंट इवेंट्स के, सारे हम लोगों ने कवर करवाए हुए थे। तो यही चीज़ें मैं आपको बताता हूँ। अब पहली चीज़ क्या नहीं याद रखनी है, एक नाम आपको याद रखना है यहाँ पे, गोविंद सहानी का, इन्होंने गोल्ड मेडल जीता है। दूसरा जीता है अनंत प्रहलाद ने और तीसरा मेडल जीता है यहाँ पे सुमित कुंदू ने। तो इन तीनों ने मेडल जीते हैं गोल्ड। अब पेपर में पूछा जाएगा सुमित कुंदू किस स्पोर्ट से रिलेटेड है, तो याद रखना है बॉक्सर हैं। साथ ही साथ आपको बता दूं, आपको दो से तीन नाम विमेन प्लेयर्स के भी याद रखने हैं जिन्होंने सिल्वर जीता है। उनका भी एक का नाम है मोनिका और एक का नाम है मनीषा मौन। इन दोनों ने सिल्वर मेडल जीते हैं इसी टूर्नामेंट में। बट ये फीमेल जो मैंने आपको बताया वुमेन प्लेयर्स हैं, तो ये पूछा जा सकता है, तो ये याद रखना। नेक्स्ट पे आते हैं हम लोग। अभी हाल ही में ये आज का मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और ये डेफिनेटली आपको किसी ना किसी पेपर में देखने को जरूर मिलेगा। अब यहाँ पे जो क्वेश्चन है आप लोगों के सामने है, अभी हाल ही में जो सीएम है ओडिशा के नवीन पटनायक जी, पहला तो क्वेश्चन यहीं से बनता है कि ओडिशा के सीएम कौन से है, ओडिशा की स्टेट की कैपिटल क्या है, भुवनेश्वर इसकी कैपिटल है, ठीक है। इन्होंने अभी लोगो को रिवील किया है, आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं लोगो। यहाँ पे अब चीज क्या है ध्यान से समझिएगा, जो एफआईएच है यानी कि International Hockey Federation senior men's hockey world cup 2023 का जो कलिंग स्टेडियम में होगा, पहली चीज। अब ये अपने आप में ही इसमें दो से तीन क्वेश्चन हैं। पहली चीज आपको क्या लिखा गया है, पूछा यहाँ पे इस क्वेश्चन में लिखा कि कौन सा एडिशन है, फिफ्टींथ एडिशन है। लगातार दूसरी बार ओडिशा होस्ट करेगी, पहला पॉइंट। दूसरी चीज अगर पेपर में पूछा जाएगा Indian senior men hockey world cup कहाँ पे होगा, कब होगा, 2023 में होगा, कब, जनवरी में होगा, जनवरी नहीं पूछा जाएगा, साल पूछे जाते हैं। होगा कब और कहाँ पे, इंडिया में होगा, या तो इंडिया पूछा जाएगा या तो आपसे पूछा जाएगा स्पेसिफिक स्टेट बता दो कौन सी है, उड़ीसा होगा। कलिंगा स्टेडियम में होगा ये इवेंट। और साथ ही साथ एक दो चीजें और आपको बता दूं, ये यहाँ पे कोशिश की जा रही है कि इंडिया का बिगेस्ट हॉकी अरीना जो है the new Birsa Munda international hockey stadium, ये भी आपसे डायरेक्ट पूछा जा सकता है, मैं आपको यहाँ पर लिख देता हूँ the the new Birsa Munda hockey arena. अब देखो बिरसा मुंडा के नाम से कंफ्यूज मत होना, झारखंड मत चले जाना। अगर पूछा जाएगा कहाँ पे है तो ये है आपका राउरकेला में। इसको भी अभी हाल ही में इनॉग्रेट किया है। राउरकेला कहाँ पे है, उड़ीसा में। अब देखो दो चीजें यहाँ पे मैं बार बार डिस्कस करता हूँ, पेपर में आप पूछा जाए नहीं पूछा जाए मैटर नहीं करती, लेकिन आप लोगों को पता होनी चाहिए। अब उड़ीसा गवर्नमेंट की अगर मैं बात करूँ, ओडिशा की अगर हम पर्टिकुलरली बात करें, ओडिशा गवर्नमेंट ने, आप लोगों ने देखा है टोक्यो में इंडियन टीम ने, मेन टीम ने ब्रॉन्ज मेडल जीता था और जो वुमेन टीम थी उसने मेडल नहीं जीता बट उन्होंने फोर्थ पे ख़त्म किया था। इंडिया की अगर हॉकी की बात करें तो इसका इतिहास इतना ज़्यादा ज़बरदस्त है। अगर आप लोग कभी उठा के देखें, हम लोगों का हॉकी पे एक दबदबा था जो आज की डेट में कहीं ना कहीं बहुत कम रह चुका है। उड़ीसा गवर्नमेंट ने यहाँ पे स्पॉन्सर करा था, ऑफिशियल स्पॉन्सर किया गया था मेन और विमेन टीम को टोक्यो ओलंपिक्स में। ये भी चीज़ को याद रखना, जिसमें मेन टीम ब्रॉन्ज मेडल जीत के आई थी। कोई भी स्पॉन्सर नहीं था इनके पास। यहाँ पे आज की डेट में अगर आप आईपीएल की कोई भी टीम उठा लोगे, उनके पास कम से कम 10 से 15 स्पॉन्सर्स, उनकी टी शर्ट, जर्सी हर एक पे होते हैं। लेकिन उड़ीसा गवर्नमेंट ने उस समय सपोर्ट करा था जब इनके पास कोई चीज़ नहीं थी, इसीलिए यहाँ पे। और साथ ही साथ आपको बता दूं, जब कोविड था उस समय पेटा की तरफ से भी अवार्ड दिया गया था नवीन पटनायक को, क्योंकि उन्होंने एक अलग बजट रखा था जितने भी जानवर है। इसीलिए पर्सनल मेरे फेवरेट अगर आप सीएम पूछोगे तो वो नवीन पटनायक ही हैं, जिस हिसाब से काम करते हैं। तो यहाँ पे 2 से 3 क्वेश्चन आपके बन सकते हैं, इसलिए मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये। नेक्स्ट पे अगर हम बात करें क्वेश्चन नंबर ट्वेल्थ की, अभी हाल ही में कौन सी ऐसी स्टेट है, स्टेट गवर्नमेंट है जिन्होंने डिक्लेयर करा है 14 April को ये आपसे ऑब्जर्व करेंगे as a day of equality, जिस दिन आपके D R doctor B R Ambedkar ji का बर्थडे होता है। देखो दो चीजें हैं, एक तो आपसे पूछा जा सकता है पेपर में क्वेश्चन कि डे ऑफ इक्वालिटी जैसे इस तरीके से फ्रेम किया गया है, किसने कहा है, तो ये कहा है तमिलनाडु। दूसरा कहा जाता है कि आपसे पेपर में पूछा जाएगा कि तमिलनाडु ने कहा है कि डे ऑफ इक्वालिटी अब हम लोग ऑब्जर्व करेंगे हर साल किस डेट को, तो ये भी याद रखना, ये हर साल 14 April को करेंगे। या फिर ये भी पूछा जा सकता है एग्जाम में कि Tamil Nadu day of equality observe करेगी किसके बर्थ एनिवर्सरी के दिन, तो ये भी याद रखना है डॉक्टर बी आर अंबेडकर के बारे में। चार तरीके से क्वेश्चन फ्रेम हो सकता है, तो आप लोगों को याद रखना है ये चीज़ों को, पेपर में आ सकता है। और एक और चीज़ बता दूं, तमिलनाडु का जो जो अपना तमिल न्यू ईयर होता है, तमिल न्यू ईयर होता है जो, वो भी आपका कब मनाया जाता है, वो भी आपका 14 April को मनाया जाता है। जैसे हम लोग यहाँ पे बैसाखी को कहते हैं, वैसे ही वहाँ पे ये चीज़ चलती है। और इसे किस नाम से जाना जाता है, जो तमिल न्यू ईयर होता है उसे किस नाम से जाना जाता है, वर्षा पिराप्पू। ठीक है, ये तीन चार चीज़ें याद रखना, पेपर में आ सकती हैं, पेपर में पूछी जा सकती हैं। और एक और चीज़ आपको बता दूं, जैसे अभी फोर्टीन April को वन ट्वेंटी फिफ्थ जो sorry one twenty fifth birth anniversary नहीं थी ये, एग्जैक्ट मुझे याद नहीं है, एक सौ तेरहवीं थी शायद यहाँ पे, तो चलो ये मैं आपको बाद में डिस्कस कर दूंगा। आप लोगों को बता दूं यहाँ पे एक सौ पच्चीस फीट का स्टैचू भी बनाया गया है यहाँ पे, तो ये कहाँ पे बनाया गया है, एक सौ इकतीसवीं बर्थ वो थी, बर्थ एनिवर्सरी थी इस साल। जो 125 फीट लंबा स्टैचू बनाया गया है यहाँ पे, वो कहाँ पे बनाया गया है अगर आपसे एग्जाम में पूछा जाएगा डॉक्टर भीमराव अंबेडकर जी का, तो ये बनाया गया है हैदराबाद में। हैदराबाद तेलंगाना में ये बनाया जा रहा है, अभी कंप्लीट नहीं हुआ लेकिन इस साल एंडिंग में ये कंप्लीट हो जाएगा। तो ठीक है, फादर ऑफ नेशन के नाम से इन्हें जाना जाता था, तो ये आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से इतनी चीज़ें सफिशिएंट है। नेक्स्ट की अगर हम बात करते हैं, कौन सी कंपनी ऐसी है इंडिया की जिन्होंने कहा कि वो मैन्युफैक्चर करेंगे फर्स्ट फ्लाइट ऑफ इंडिजिनियस। अभी जहां पे भी आपको कभी ये वर्ड दिखेगा ना, मान के चल लेना कि ये क्या है, ये है मोस्ट इंपॉर्टेंट। ठीक है, 19 सीटर डॉर्नियर डीओ 228 एयरक्राफ्ट अभी हाल ही में कहा गया है कि ये करेंगे। किसने, कौन से मिनिस्टर हैं, अगर आपसे पूछा जाए कि जिन्होंने इसको फ्लैग ऑफ किया था, तो वो किया गया है ज्योति राय, ज्योतिरादित्य सिंधिया के द्वारा। ठीक है, ये कौन है? ये इस समय यूनियन मिनिस्टर हैं, किसके? सिविल एविएशन के। साथ ही साथ आपको बता दूं ये कहाँ पे है, कौन बना रहा है यहाँ पे, आ, ये चीज़ें आपको पता होनी चाहिए। जो पहला बनाया गया है, अब पहली चीज़ अगर मैं पूछूं ये बनाया तो गया है, ये किस किस को कनेक्ट करेगा, तो जो हमारे नॉर्थ ईस्टर्न आ जाता है ना, यहाँ पे पहली फ्लाइट गई है अरुणाचल प्रदेश के से असम तक। बना कौन है? तो इसको बना रहा है हिंदुस्तान एरोनॉटिक लिमिटेड। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन होगा ये, आपसे डायरेक्ट ये भी पूछा जा सकता है, पहली फ्लाइट जो है कहाँ से कहाँ गई है, तो वो गई है अरुणाचल। डायरेक्ट एग्जैक्ट जगह भी मैं आपको बता देता हूँ, बट वो पूछी नहीं जाएगी। अरुणाचल प्रदेश से असम मेन टारगेट है, जो हमारी नॉर्थ ईस्टर्न रीजन है ना, उसको टारगेट किया जाए, वहां पे कनेक्टिविटी जो है उसे और स्ट्रॉन्ग किया जाए। ठीक है, नेक्स्ट पे बात करते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं हम लोग। क्वेश्चन नंबर 14 आप लोगों के सामने है। अभी हाल ही में integrated fire power service exercise जो है वो ऑब्जर्व कर गई है इंडियन आर्मी की त्रिशक्ति कॉर्प्स के द्वारा। तो यहाँ पे जो है ये इस एक्सरसाइज का नाम क्या था? देखो मिलिट्री एक्सरसाइज पे क्वेश्चन बनते हैं, इंडिया जिस कंट्री के साथ करती है वो भी पूछा जा सकता है। अब आप लोगों के लिए होमवर्क है, आपको बताना है इंडिया खंजर किसके साथ करता है एक्सरसाइज। खंजर एक्सरसाइज इंडिया ने किस कंट्री के साथ अभी हाल ही में कंडक्ट करी थी। अब इस एक्सरसाइज का नाम क्या था? इस एक्सरसाइज का नाम था एक्सरसाइज कृपान शक्ति। बहुत इंपॉर्टेंट है। कहाँ पे हुई है ये? तो ये हुई है वेस्ट बंगाल में। वेस्ट बंगाल में कहाँ पे? सिलीगुड़ी में ये कंडक्ट करवाई गई है। जगह भी याद रखना और ये भी नाम भी याद रखना, और ये भी याद रखना इंडियन आर्मी की कौन सी कॉर्पोरेशन क्रॉप्स ने इसको करवाया है, कॉप्स ने करवाया है। यहाँ पे क्रॉप्स गलती से लिख दिया है, तो किसने करवाया है? तो ये कराया गया है त्रिशक्ति कॉर्प्स के द्वारा। ठीक है, नेक्स्ट पे आते हैं हम लोग। अभी हाल ही में who has been selected for the 2020 Malcolm Adiseshiah Award for his contribution to development studies for an outstanding economist. अभी ये अवार्ड किसे दिया गया है? देखो ये अवार्ड बहुत ही एक रेप्यूटेड अवार्ड है, हर साल दिया जाता है। किसको मिला है इस बार? तो ये दिया गया है प्रभात पटनायक को। डॉक्टर प्रभात पटनायक को ये अवार्ड दिया गया है। उड़ीसा से बिलोंग करते हैं, नाम से आप लोग गेस कर सकते हैं इसको भी। आ, तो इन्हें दिया गया है इस साल का अवार्ड। किस फील्ड के लिए दिया गया है? क्योंकि इन्होंने काफ़ी सारी जो कंट्रीब्यूशन करी है development studies for an outstanding economist के लिए, तो इन्होंने ये अवार्ड दिया गया है। जो ये अवार्ड है ये किस फील्ड में मिलता है अगर आपसे ये कभी पूछा जाए तो ये award basically outstanding economist, social scientist या हिस्टोरियंस को दिया जाता है। तो अगर आपसे पूछा जाए आउटस्टैंडिंग इकोनॉमिस्ट 2020।
के कौन से थे जिसे मेलकम एडिसिया अवार्ड दिया गया है? तो ये दिया गया है डॉक्टर प्रभात पटनायक जी को। नेक्स्ट पे आते हैं हम लोग, क्वेश्चन नंबर 16 पे चलते हैं। क्वेश्चन नंबर 16 की अगर मैं बात करूं, अभी हाल ही में कौन सा पोर्टल लॉन्च किया गया है ministry and road transport and highways के द्वारा, जिसके तहत इंस्टेंट इंफॉर्मेशन मिल जाएगी and to accelerate compensation claims on road accident. देखो अब दो चीजें, पहली चीज road transport and highway minister कौन है? वो है नितिन गडकरी। नितिन गडकरी हैं इस समय। दूसरी चीज कॉन्स्टिट्यूएंसी कहाँ पे है? कॉन्स्टिट्यूएंसी है नागपुर में, ठीक है। ये चीजें आपको पता चल गया। अभी पेपर में क्वेश्चन भी पूछा गया था जो इन्हीं के एक प्रोजेक्ट के ऊपर पूछा गया था थोड़े दिन पहले हमारा जो एग्जाम हुआ है। अब यहाँ पे बात करते हैं कौन सा पोर्टल लॉन्च किया गया है। इनका पोर्टल है ई डार। अब डी ए आर की एक फुल फॉर्म है, ये ज्यादा इंपॉर्टेंट है, याद रखना। ये फुल फॉर्म है डिजिटाइज्ड डिटेल्ड एक्सीडेंट रिपोर्ट, ठीक है। जो डी है वो बेसिकली दो हैं और ई आप लोगों को पता है इलेक्ट्रॉनिक होता है। डिजिटाइज डिटेल एक्सीडेंट रिपोर्ट जो है यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं, नितिन गडकरी ने पोर्टल लॉन्च किया है अभी हाल ही में, जिसके तहत जितनी भी कंपनसेशन मिलनी होती है, कई कई बार बहुत टाइम लगता है उसको एक्सेलरेट किया जाए रोड एक्सीडेंट। अब क्या टारगेट है कि रोड एक्सीडेंट हम लोग इससे जितनी भी जाने जाते हैं उसे कित कम कर दें, खत्म कर दें, कब तक? 2030 तक। ये भी डेट भी याद रखिएगा। नेक्स्ट पे आते हैं। अभी हाल ही में union health minister Mansukh Mandaviya ji ने रिसेंटली ऑर्गेनाइज करा है एक week long celebration to mark dash anniversary of Ayushman Bharat health wellness centres. अब देखो, मैंने आपको पहले भी एक चीज़ समझाई थी जब हम सौभाग्य की स्कीम के बारे में पढ़ा था। जितनी भी स्कीम्स के ऊपर आपको स्टैटिक, अब कई बार पेपर में होता है, पेपर में लिख दिया जाता है सेंटर स्पॉन्सर स्कीम्स, या फिर आपको लिख दिया जाता है स्कीम्स ऑफ इंडिया, और आप कहते हो कि 2014 की स्कीम पूछी गई है, 2015 की स्कीम पूछी गई है, तो आपको बताता हूँ उसके पीछे भी एक रीज़न होता है। जैसे मान लीजिए अभी 4 साल हुए हैं April में, ठीक है, पेपर आपका कोई अगर जून जुलाई में है, हो सकता है आपसे यहाँ पे डायरेक्ट पूछा जाए आयुष्मान भारत स्कीम के बारे में या Ayushman Bharat health and wellness centres के बारे में। तो ये चीज़ें हमेशा करंट इवेंट से ही निकाली जाती हैं, जो चीज़ें करंट इवेंट्स में होती हैं वही आपसे पेपर में पूछी जाती है। स्टैटिक जी के नाम की आज की डेट में पेपर में कोई चीज़ नहीं रही, हमेशा करंट इवेंट्स को ही स्टैटिक की फॉर्म में पेपर में पूछा जाता है, याद रखना। फिर वो आपके इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन हो, रीजनल ऑर्गेनाइजेशन ऑर्गेनाइजेशन हो, ये कोई भी चीज़ें हो, ठीक है। अब किसने किया है आपसे पूछा जाए, मनसुख मांडविया कौन है इस समय? मनसुख मांडविया हमारे हेल्थ मिनिस्टर हैं। इन्होंने यहाँ पे एक पूरा वीक लॉन्ग सेलिब्रेशन जो है वो शुरू की है फोर्थ एनिवर्सरी पे। कब शुरू हुई है ये? ये फोर्टीन April से शुरू हुई थी। कब तक होगी तो आप लोगों को आइडिया हो चुका होगा, 21 तक यहाँ पे ये ऑब्जर्व करी गई है। बट आपसे ये बस ये याद रखना कि शुरू कब की गई है और, और आज की डेट में अगर आपसे पूछा जाए कितने यहाँ पे हमारे यहाँ पे A B H W C यानी कि Atal Ayushman Bharat health and wellness centre है, तो अप्रोक्सीमेट 1 लाख से ज़्यादा जो हैं वो अभी तक बन चुके हैं और पार्टिसिपेशन भी करी है उन्होंने इस इवेंट में। नेक्स्ट पे आते हैं क्वेश्चन नंबर 18 की अगर मैं बात करूं, एक सेकेंड रुकिएगा यहाँ पे आप लोग।
एक सेकेंड, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। अभी हाल ही में इंडिया की पहली कौन सी ऐसी first fintech led NBFC factor है जिसको रिसीव किया गया है सर्टिफिकेट ऑफ रजिस्ट्रेशन यानी कि COR under registration of factors Reserve Bank regulation 2022। अब देखो आज ही आपको बता दूं, ये एक आर्टिकल आया जिसमें इन्होंने कहा गया है, प्रधानमंत्री मोदी के द्वारा भी ये चीज़ कही गई है कि जो हमारे यहाँ पे बैंक्स हैं वो ज़्यादातर डिजिटली ऑपरेट नहीं करते। तो पहला फिनटेक ऐसा एनबीएफसी कौन सा, एनबीएफसी की फुल फॉर्म भी याद रखना, नॉन बैंकिंग फाइनेंशियल कंपनी। क्या नाम है इसका? तो इसका नाम है वन टू वन Finance. बहुत इंपॉर्टेंट होगा क्योंकि पहली ऐसी फिनटेक कंपनी बनी है जिसे कि सर्टिफिकेट ऑफ रजिस्ट्रेशन मिल गया है रजिस्ट्रेशन ऑफ फैक्टर्स के अंडर, यानी कि आरबीआई के थ्रू। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट होगा, नाम याद रखना बस इसका। नेक्स्ट पे आते हैं क्वेश्चन नंबर 19 के ऊपर। अभी हाल ही में कौन सी ऐसी पर्सनालिटी है इंडिया से जिन्हें उन्होंने टॉप किया है Hurun global health care rich list में? अब देखो यहाँ पे वर्ड का ध्यान रख लेना, हेल्थ केयर के बारे में बात की गई है। हेल्थ केयर रिच लिस्ट में कौन है, यानी कि कौन से ऐसी पर्सनालिटी है जो हेल्थ के डिपार्टमेंट में काम करते हैं, उस फील्ड में काम करते हैं, और कौन है ऐसे जो रिचेस्ट बने हैं। अगर आपसे पूछा जाए इंडिया से कौन से हैं जो टॉप पे हैं, तो वो है साइरस एस पूनावाला। अभी आप लोगों को इनका नाम पता होगा, सीरम इंस्टीट्यूट के एमडी सीईओ हैं ये। सीरम इंस्टीट्यूट ऑफ इंडिया ने कोविड के दौरान बहुत अच्छा परफॉर्म किया था और आपको बताना है कि इन्होंने कौन सी वैक्सीन निकाली थी। दो हैं, कोविशील्ड और कोवैक्सीन। अब आपको बताना है कि सीरम इंस्टीट्यूट ऑफ इंडिया के द्वारा से कौन सी लॉन्च की गई थी। अब पहली चीज यहाँ पे आ गई ये। अब इनका इन्होंने टॉप किया है। ओवरऑल भी अगर आपसे पूछा जाए टॉप किसने किया है, तो इन्होंने ही किया है। इनके अलावा एक और नाम आपको याद रखना है, वो है दिलीप सिंघवी का। दिलीप सिंघवी की अगर हम बात करें तो दिलीप सिंघवी यहाँ पे आप लोग देख रहे हैं, ये कौन है? ये ओवरऑल फिफ्थ पोजीशन में थे। ये किसके मालिक है? तो ये है सन फार्मास्यूटिकल्स के मालिक। ठीक है, आपको ये भी याद रखना है। ये ओवरऑल फिफ्थ पे है। टॉप पे कौन से हैं? टॉप पे है साइरस एस पूनावाला। ठीक है, नेक्स्ट पे आ जाते हैं हम लोग। Next question most most important है। अगर आप लोग किसी डिफेंस एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं या अगर आप किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो आपको ये जरूर पेपर में देखने को मिलेगा। अभी हाल ही में twenty ninth chief of army staff कौन होंगे, यानी कि अगर एग्जाम में पूछा जाएगा चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ कौन है, तो ये आपको बता दूं अगले महीने से शुरू होंगी होगा इनका टेन्योर, बट इनका नाम क्या है, तो इनका नाम है मनोज चंद्रशेखर पांडे। बहुत इंपॉर्टेंट है ये, तो ये आपको याद रखना है। पहला पॉइंट आपको ये याद रखना है। अब दूसरी चीज क्या है आपको बताना है, चीफ ऑफ डिफेंस स्टाफ कौन है हमारे यहाँ पे, ठीक है। चीफ ऑफ डिफेंस स्टाफ कौन है? पहले देखो चीफ ऑफ डिफेंस स्टाफ एक नई पोस्ट ऐड की गई थी, जो पहले कौन थे वो थे आ, हमारे Bipin Rawat ji, general CDS general Bipin Rawat ji. लेकिन इनका आप लोगों ने देखा था हेलीकॉप्टर क्रैश हुआ था, उसके बाद इनका निधन हो गया था, तब से लेके अभी तक ये पोस्ट जो है ये वेकेंट है, ठीक है। इस पोस्ट में भी कोई नहीं है। चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ पूछा जाएगा तो याद रखना मनोज चंद्रशेखर पांडे जी ये बनाए जाएंगे। इंडियन आर्मी की अगर मैं बात करूं, अगर आपसे सपोज कभी पूछा जाए इंडियन आर्मी के कमांडर इन चीफ कौन है, कभी अगर मान लीजिए पे एग्जामिनर ये क्वेश्चन पूछेगा तो आपको बता दूं इन इसका आंसर होता है प्रेसिडेंट। अभी की डेट में कौन है प्रेसिडेंट? प्रेसिडेंट रामनाथ कोविंद तो वो हैं, बट याद रखना कमांडर इन चीफ कौन होते हैं हमेशा प्रेसिडेंट होते हैं, ये भी चीज़ याद रखना। और जो चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ है वो कौन है अभी तक, कौन है इनसे पहले, मतलब आज की डेट में जब हम लेक्चर बना रहे हैं तो वो है मनोज मुकुंद नरवणे जी, और ये इनका टेनर खत्म हो जाएगा April 30 को, उसके बाद बनेंगे मनोज चंद्रशेखर पांडे, इसीलिए बहुत इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा। नेक्स्ट पे आते हैं हम लोग क्वेश्चन नंबर 21 की अगर हम बात करें, ये क्वेश्चन आज का फिर से बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, मोस्ट मोस्ट इंपॉर्टेंट, आप इसको मान के चलिए। अभी हाल ही में कौन सी ऐसी स्टेट है या यूटी है जिसने रिसेंटली लॉन्च किया है जन निगरानी, एक ग्रीवेंस रिड्रेसल ऐप, जिसके तहत क्या किया जाएगा, आ, कोई भी इंसान अपनी प्रॉब्लम को कंप्लेंट कर सकता है या प्रॉब्लम या को या कंप्लेंट को लॉन्च कर सकता है रिलेटेड वेरियस स्कीम्स ऑनलाइन। अब ये क्या है, इस ऐप के बारे में थोड़ा डिटेल में बात करेंगे कि हाँ किसने किया है, जम्मू कश्मीर ने इसको लॉन्च किया है, जे एंड के एडमिनिस्ट्रेशन ने। अब मैं बात करूंगा यहाँ पे थोड़ा सा डिटेल में कि जन निगरानी ऐप के ये पोर्टल के थ्रू होगा क्या। देखो ये जो प्लेटफॉर्म बनाया गया है ये 24/7 इंटरनेट बेस्ड प्लेटफॉर्म बनाया गया है, जिसके तहत कोशिश की जाएगी कि जितनी भी रिपोर्टिंग होगी या फिर जितने भी ग्रीवेंसेस यहाँ पे आएंगे उससे सब उससे प्रायोरिटी बेसिस पे क्या किया जाएगा, रिजॉल्व किया जाएगा अगेंस्ट वेरियस गवर्नमेंट स्कीम। तो ये पहली चीज़। दूसरी चीज़ अब आपको बता दूं यहाँ पे होगा क्या, ये एक सिंगल लिंक होगा between the resident and the official by mapping concerned authority related to the complaint for faster grievances. अब क्या होगा यहाँ पे, अब जैसे मान लीजिए कोई एक इंसान है ए और कोई एक गवर्नमेंट ऑफिशियल है यहाँ पे बी। ऐसे आमतौर पे आप लोगों ने देखा है कि गवर्नमेंट ऑफिस में जाके कंप्लेंट करने में बहुत टाइम लगता है, बहुत, और उसके बाद भी कोई ध्यान देता है नहीं देता है। अब अगर आपको कोई भी प्रॉब्लम है, मान लीजिए कभी आपको किसी पेपर को कंडक्ट करवाने के, पेपर वगैरह वैसे इसमें है नहीं, स्कीम्स के बारे में है। जैसे मान लीजिए अगर आप हैं, आपको पता है कि हाँ स्कीम के तहत आपको इतनी चीज़ें मिलनी है बट आपको मिल नहीं पा रही, कोई मिडल मैन बीच में चीज़ें ख़राब कर रहा है, तो आप क्या कर सकते हैं, आप डायरेक्ट इसमें जाके कंप्लेंट कर सकते हैं। और इस ऐप के तहत कोशिश की जाएगी, इंश्योरेंस की जाएगी कि मिनिमल रिजेक्शन हो अकाउंट्स की ड्यू टू इनकम्प्लीट इंफॉर्मेशन। तो यहाँ पे क्या होगा, इंश्योर किया जाएगा कि आप लोगों का यहाँ पे रिजेक्शन कम से कम होगा और साथ ही साथ कोशिश की जाएगी कि ब्लॉक लेवल पे इसको सेटअप किया जाएगा। सात दिन के अंदर के अंदर आपकी जो पर्टिकुलर प्रॉब्लम है उसका सोल्यूशन आपके सामने होगा। तो ये चीज़ याद रखना, जे एंड के एडमिनिस्ट्रेशन ने इसको लॉन्च किया है, बहुत इंपॉर्टेंट होगा जन निगरानी। इसी तरीके से बहुत सारी स्कीम्स ऑलरेडी आई हैं जिसमें हम लोगों ने हौसला देखी थी, जैसे कि जो वुमेन सेल्फ हेल्प ग्रुप के लिए थी, तेजस्विनी स्कीम है, बहुत सारी इस तरीके से हम लोगों ने देखा है, तो ये याद रखिएगा। नेक्स्ट पे आते हैं हम लोग क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सेकेंड के ऊपर। इंडिया का पहला पोर्टेबल सोलर रूफटॉप अभी हाल ही में सेटअप किया गया है, कहाँ पे इसको इनॉग्रेट किया गया है, और ये पहला है अपने आप में जो कि पोर्टेबल रूफटॉप होगा। अब देखो पेपर में आपसे क्या स्टैटिक की फॉर्म में पूछा जा सकता है, स्वामी नारायण अक्षरधाम टेम्पल कहाँ पे है। देखो जो बच्चे जम्मू कश्मीर या लोकल है या दिल्ली तक है, आप लोगों को बता दूं एक अक्षरधाम टेम्पल आपका दिल्ली में भी है, लेकिन अगर इसकी बात की जाए स्वामी नारायण अक्षरधाम टेम्पल कहाँ पे है, तो ये है गांधीनगर गुजरात में। पहली चीज़ तो ये अगर स्टैटिक की फॉर्म में आएगा। दूसरी चीज़ अगर यहाँ पे पूछा जाए ये जो सेटअप किया गया है इंडिया का पहला portable solar solar rooftop system, तो ये कहाँ पे है, गांधीनगर गुजरात में, स्वामी नारायण अक्षरधाम टेम्पल में। ठीक है, अक्षरधाम टेम्पल और भी बहुत जगह पे है, फेमस वाले जो हैं वो एक दिल्ली वाला बहुत फेमस है, कभी आप जाना वाटर शो आप लोगों को देखने को मिलेगा शाम के टाइम पे। नेक्स्ट पे आते हैं हम लोग क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी थर्ड की अगर मैं बात करूं, अभी हाल ही में कौन सा ऐसा पास है इंडिया का जो कि दुनिया की जिसमें हाईएस्ट टनल बनाई जा रही है, जांस्कार वैली लद्दाख से लेके लाहौल वैली तक जो कि हिमाचल प्रदेश में, ये अब तक की दुनिया की हाईएस्ट टनल होगी। तो ये किस पास पे बनेगी, तो ये बनाई जा रही है शिंकुला पास पे। बहुत इंपॉर्टेंट है, आपको ये डायरेक्ट ज्योग्राफी पे क्वेश्चन भी बन सकता है अगर एग्जामिनर चाहे तो। शिंकुला पास आपको कहाँ पे देखने को मिलता है, किस किस के बीच में देखने को मिलता है, तो ये याद रखना जांस्कार वैली और कहाँ पे लाहौल वैली जो है हिमाचल प्रदेश और जांस्कार लद्दाख की, इनके बीच में बनाया जा रहा है। नेक्स्ट पे आते हैं हम लोग, अभी हाल ही में आ, कौन सी ऐसी स्टेट है जिन्होंने ऑब्जर्व करी है birth anniversary of Shri Siddaganga Swami as integration day. देखो अभी मैंने आपको बताया तमिलनाडु ने भी किया था बी आर अंबेडकर के बर्थ एनिवर्सरी को, वैसे ही कर्नाटका ने यहाँ पे क्या किया है, जो श्री सिद्धगंगा स्वामी हैं उनकी बर्थ एनिवर्सरी को अभी ऑब्जर्व करेंगे एज एन इंटीग्रेशन डे। तो पहली चीज़ आप लोगों को यहाँ पे ये चीज़ क्लियर होनी चाहिए। तो ये है कौन बेसिकली, तो ये नाइनटीन्थ हेड थे किसके, जो टोंटदार्य मठ था, गड़ग जगह है कर्नाटका में, वहां से। तो ये चीज़ आपको याद रखनी है, एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है, पूछा जा सकता है क्योंकि कई बार क्या होता है जो चीज़ें ज़्यादा सामने, जैसे बी आर अम्बेडकर का जो उन्होंने आप लोगों को मैंने अभी बताया जो तमिलनाडु ऑब्जर्व करेगी वो बहुत इंपॉर्टेंट है एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से, लेकिन हो सकता है कि एक बार ये चीज़ ना आपको देखने को मिले। अब बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन के ऊपर। अभी हाल ही में कौन सी ऐसी यूटीएस स्टेट है जो कि दुनिया का largest electric three wheeler making plant बनाने वाली है। दो चीजें, पहली चीज क्या है, दुनिया का जो है largest Electric three wheeler making plant ये बना जा, बनाया जाएगा कहाँ पे? तेलंगाना में। बहुत इंपॉर्टेंट है, तेलंगाना में ये बनाया जाएगा। कौन सी कंपनी है जो इसको बना रही है? तो ये कंपनी है बिलिटी। बिलिटी कंपनी बेसिकली कैलिफोर्निया बेस्ड है। तो इन्होंने अनाउंस किया है कि ये बनाएंगे यहाँ पे तेलंगाना में 200 एकड़ की एरिया में इसको पूरा बनाया जाएगा। 18,000 व्हीकल का टारगेट किया गया है कि ईयरली बेसिस पे बनाएंगे और ये ऑपरेशनल हो जाएगा 2023 से। तेलंगाना की अगर हम बात करते हैं तो तेलंगाना में एक टेम्पल है रामप्पा टेम्पल का, ये थर्टी नाइन्थ यूनेस्को हेरिटेज में ऐड किया गया है। कहाँ से? UNESCO heritage sites of India, जो इंडिया में है उनमें थर्टी नाइन्थ है। अभी फोर्टियथ भी आ चुकी है, वो कौन सी है? वो है धोलावीरा। तो इनका नाम मुझे लग रहा है कि मैंने बहुत बार लेक्चर्स में लिया, अगर पेपर में क्वेश्चन आएगा आप लोगों को गलत नहीं होगा। नेक्स्ट पे आते हैं, क्वेश्चन नंबर 26 पे चलते हैं। अभी हाल ही में शिवामोगा एयरपोर्ट जो है उसको और नाम बदल दिया गया। अब सबसे पहले क्वेश्चन क्या है, आपसे पेपर में डायरेक्ट पूछा जा सकता है स्टैटिक जीके के फॉर्म में, शिवामोगा एयरपोर्ट है कहाँ पे? तो ये है कर्नाटका में। किसके नाम पे अब इसको रख दिया गया है? इसका नाम अब बदल के कर दिया गया है बी एस येदियुरप्पा के नाम के ऊपर। तो ये चीज याद रखना, अब से इस एयरपोर्ट का नाम बदल दिया गया है, शिवमोगा एयरपोर्ट का नाम बदल के बी एस येदियुरप्पा रख दिया गया है। प्रपोजल को अभी हाल ही में सेंड किया गया था यूनियन सिविल एविएशन मिनिस्ट्री के द्वारा, के क्लियरेंस के द्वारा। तो यहाँ पे पहली चीज आप याद रखना। नेक्स्ट पे बात करते हैं क्वेश्चन नंबर 27 की। अभी हाल ही में ऑयल इंडिया लिमिटेड ने इनॉग्रेट करा है इंडिया का पहला प्योर ग्रीन हाइड्रोजन प्लांट। अब देखो ये चीज ना बहुत इंपॉर्टेंट है। इंडियन ऑयल कॉर्पोरेशन की अगर मैं बात करूं, इन्होंने कहां पे बनाया था? इन्होंने बनाया था उत्तर प्रदेश में, ठीक है। एनटीपीसी ने कहां बना, एनटीपीसी ने कहां पे बनाया था? इन्होंने बनाया था लद्दाख में। ये ग्रीन हाइड्रोजन प्लांट्स की बात कर रहा हूं। वैसे ही अगर आपसे पूछा जाए, ऑयल इंडिया लिमिटेड ने कहा है कि ये पहला प्योर, अब ये प्योर क्या होगा इसमें बता दूं, 99.99% प्योर ग्रीन हाइड्रोजन प्लांट जो है बनाने की बात की गई है। कहाँ पे? असम में। असम में अगर पूछा जाए एग्जैक्ट जगह का है तो जगह का नाम है जोरहाट। जितनी भी ग्रीन हाइड्रोजन वगैरह आपको मैंने बताया चीज़ें देखने को मिल रही है, बहुत इंपॉर्टेंट है एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से, तो इसको बस याद रखिएगा। बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन के ऊपर। आज के क्वेश्चन नंबर 28 के ऊपर अगर हम बात करते हैं, कौन सी ऐसी स्टेट बनी है इंडिया की जिसने इंस्टॉल करा है L route server to provide uninterrupted internet access? तो ये किसने शुरू किया है? तो ये किया गया है राजस्थान के द्वारा। नेक्स्ट पे आते हैं, अभी हाल ही में कौन सी ऐसी कंट्री है जिसने कहा है कि वो टेस्ट करेगी most powerful nuclear capable ballistic missile. अब बस ये दुआ कीजिए कि अभी करंट वॉर के बीच में ना करे। अब ये आरएस से आप लोग आइडिया लगा सकते हैं, ये किया गया है रशिया के द्वारा। रशिया ने कहा है कि वो दुनिया की most powerful nuclear capable ballistic missile को टेस्ट करेगी, जिसका नाम क्या है? आर एस ट्वेंटी एट सरमैट, ठीक है। ये दुनिया की सबसे powerful nuclear capable ballistic missile है और इसे नाम दिया गया है किसका? सटन टू, ठीक है। अब अगर आप बोलेंगे ये सेकंड है तो फर्स्ट भी कोई होगा, तो बिल्कुल था, वो था आर एस, वो था R three six M I C B M. इसका नाम याद मत रखिएगा, याद होगा मिनी, जिसे सतन के नाम से पहले जाना जाता था, इसे सटन टू कहा गया है अब यहाँ पे। और ये कहा जा रहा है कि बहुत ही ज़्यादा स्ट्रांग है और ये पावरफुल है, तो बस अभी करंट वॉर जो रशिया की चल रही है यूक्रेन के साथ, वहाँ पे ये टेस्ट ना करें। नेक्स्ट पे आते हैं लास्ट क्वेश्चन के ऊपर आज के। अभी हाल ही में नेशनल सिविल सर्विसेज डे जो है वो ऑब्जर्व किया गया है, जिसका थीम क्या थी? Vision India twenty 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 forty seven bringing citizen and government closer. तो ये हर साल कब ऑब्जर्व किया जाता है नेशनल सिविल सर्विसेज डे? तो ये हर साल ऑब्जर्व किया जाता है इक्कीस अप्रैल के दिन। तो यहाँ पे ये थे आज के आपके important current affairs. I hope आप लोगों को ये चीज़ें समझ में आई होंगी और एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से जितनी चीज़ें इंपॉर्टेंट थी मैंने सब डिस्कस करने की कोशिश की है। कल मिलेंगे हम लोग, या फिर मई फर्स्ट को हम लोग मिलेंगे फोर्थ वीक ऑफ अप्रैल के इंपॉर्टेंट करंट अफेयर्स के साथ। ये हमारे ऐप में भी जो करंट अफेयर्स हैं वहाँ पे अपलोड हो जाते हैं, यूट्यूब पे भी आपको मिल रहे हैं, तो आप लोग इस चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। साथ ही साथ अगर आप इन एग्जाम्स के लिए प्रिपेयर कर रहे हैं तो Mock Test ज़रूर दें और कोशिश करें जब भी Mock Test को अटेम्प्ट करें उससे पहले सारा रिवाइज कर लें। और अगर आप लोग नई वैकेंसीज के लिए प्रिपेयर कर रहे हैं तो कोशिश करिए कि आप लोग पहले टाइम वेस्ट मत करें ऑफिशियल नोटिफिकेशन उसके लिए आप लोगों का जो Syllabus अभी तक अपलोडेड है, जो एक्सपेक्टेड है कि वहाँ पे भी होगा, उसको पढ़ना शुरू कर दीजिए। बाकी हम टेस्ट वगैरह एक प्रॉपर सिस्टमेटिक वे में कंडक्ट करवाएंगे। तो चलो आज के लिए सिर्फ इतना ही, मिलते हैं आप लोगों से जल्दी नए लेक्चर के साथ। अभी के लिए दीजिए इजाजत, have a nice day, bye bye, take care.